धूमनगंज के ताड़बाग मोहल्ले में रहने वाले 18 वर्षीय अनुराग की संदिग्ध दशा में मौत हो गई। उसकी लाश पेड़ के फंदे पर लटकी मिली। पुलिस आत्महत्या बता रही है, लेकिन अनुराग के परिवार ने मोहल्ले के चार युवकों पर हत्या का आरोप लगाया है। अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने पर स्थिति साफ होगी। ताड़बाग निवासी चंद्रभान उर्फ टिंकल फर्नीचर बनाता है। उसके तीन बेटों में बड़े अनुराग अविवाहित था।
लिए रहने लिए रहने लिए रहने कोई बात नहीं लिए रहने
परिवार वालों का आरोप है कि दो दिन पहले मोहल्ले के कुछ युवकों से किसी बात को लेकर अनुराग से झगड़ा हुआ था। वहीं मकान से कुछ दूर पर खंडहर में उसकी लाश मिली। गले में बेल्ट का फंदा था। सूचना पर पहुंची पुलिस ने छानबीन के बाद शव पोस्टमार्टम को भेज दिया। चौकी इंचार्ज नीवा प्रीत पांड्या का कहना है कि घटनास्थल की जांच से पता चला है कि युवक का शव पेड़ के फंदे पर लटका मिला था। कोई सुसाइड नोट नहीं मिला। परिवार वालों ने कुछ लोगों से दो दिन पहले विवाद की बात बताई है।
वाघ के साथ उसको लाए गए हैं खंडार में बेल्ट से दबा के मारे हैं।
हाँ हाँ कौन लोग थे ये लोग?
वो मोहल्ले के लड़के हैं।
कहाँ ये कहाँ पे हुआ है?
ये हुआ है सुलेम सराय ताड़बाग खरिया।
तारबा खड़िया। क्यों ऐसा क्यों हुआ अनुराग के साथ?
वो खाली दोस्ती यारी में ले गए हैं।
हाँ,
अब अब वो पकड़ा जाए तभी मालूम चले किस लिए करें किस लिए नहीं।
ये कौन कौन थे?
इसमें एक का नाम विक्की है और वो जो विक्की है वो छक्कन बता रहा है अन, अन्नू उसका नाम है।
हाँ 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 हाँ।
हाँ उसको सब छक्कन छक्कन कहते हैं।
तो दो कै लोग थे वो लोग?
उसे अब वो बताएगा तो मालूम चलेगा कै लोग हैं।
कोई पकड़ा गया इसमें?
इसमें एक पकड़ा गया है विक्की।
कौन? विक्की।
हम्म।
तो उसने बताया क्या ये मतलब किस तरह से मारा था?
हाँ उसने बताया है। ये नहीं बताया किस किस तरह मरा है।
हाँ।
वो बताया कि कूद कूद के भागे हैं।
कूद कूद के भागे।
हाँ।